Nature safari का आज उद्घाटन हो गया कि जब इतना ये ऐतिहासिक जगह है और इतना ये नेचुरल है, प्राकृतिक जगह है, तीन वर्षों के अंदर ये सारा काम हुआ, दिन भर ये खुला रहेगा। जो भी इंटर करेंगे उनको एक टिकट लेना पड़ेगा, टिकट लेकर के वो घूमेंगे चारों तरफ और फिर लौट करके जाएंगे तो उनको उनका तस्वीर दिया जाएगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities, मैं हूं आपके साथ शिवम। बिहार वासियों को एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने होली से पहले एक बड़ी सौगात दी है। आपको बता दें कि राजगीर में पिछले कई दिनों से nature safari का निर्माण किया जा रहा था, जिसका आज उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया है। इस मौके पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद के साथ वन एवं पर्यावरण मंत्री नीरज सिंह बबलू और पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद मौजूद थे। उसके बाद जब मीडिया से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुखातिब हुए, क्या कुछ कह रहे हैं पहले आप वो सुने।
आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद है कि आज आप जान रहे हैं कि nature safari का आज उद्घाटन हो गया और nature safari का जो निर्माण किया गया है तो इसकी कहानी आप सब लोगों को मालूम होगा कि जब यहाँ पर जू सफारी के बारे में हम लोगों के मन में विचार आया कि नए सिरे से हम लोग जू सफारी का निर्माण कराएंगे और जू सफारी में पांच प्रकार के जानवर रहेंगे और जानवर खुलेआम घूमता है और जो लोग देखने जाते हैं, जू सफारी की ही खासियत है, उनको कोई न कोई व्हीकल पर, बंद व्हीकल पर उनको जा करके बैठ करके देखना पड़ता है और जो जो भी वहाँ पर जानवर रहेगा वो खुलेआम उसका पूरा का पूरा इलाका रहता है और उसको देखने के लिए जाते हैं। तो ये कंसेप्ट था और उसके हिसाब से काम निर्माण कार्य शुरू हो गया है। तो जिस जब इसका शिलान्यास हो गया और उसको फिर देखने के लिए हम आए, जब सब कुछ देखा उसके बाद मेरे मन में ये विचार आया कि साहब जब ये बन रहा है जू सफारी, लेकिन ये बहुत ही नेचुरल जगह है और आप जानते हैं राजगीर के बारे में कि पंच पहाड़ी का है और इसी के बीच में कभी पहले जो ये हुआ करता था मगध की राजधानी, आज से नहीं हजारों साल पहले, तो उस समय का जो एक कंसेप्ट था और धीरे धीरे बाद में जब आग लगते गई तो सब मकान को शिफ्ट किया, वो एक अलग बात है, बात की बात है। लेकिन मेरे मन में ये बात आई कि जब इतना ये ऐतिहासिक जगह है और इतना ये नेचुरल है, प्राकृतिक जगह है, तो निश्चित रूप से हम लोगों को एक nature safari भी बनना बनाना चाहिए। और उसमें जब हमने कहा कि जू सफारी के बगल से ही शुरू हो, लेकिन बाद में पता चला कि साहब जू सफारी के तुरंत बाद तो नहीं बन सकता है, लेकिन उसके आगे जा करके इसको करने का ये स्थल का चयन किया गया, स्थल का।
और उस स्थल का चयन करने के बाद पिछले तीन वर्षों के अंदर ये सारा काम हुआ। इसका पूरा एक योजना बनाई गई और क्या क्या चीज़ बनेगा इसके बारे में लोगों ने सोचा। हम लोग निरंतर चर्चा करते थे और अभी आप जानते हैं कि दो ढाई महीना पहले हम आकर के जो जो चीज़ बना था उसको देखने आए कि अभी पूरे तौर पर नहीं हुआ था। तो यहाँ पर जो आप जानते हैं कि ग्लास स्काई वॉक, तो जब ग्लास स्काई वॉक को देखने आए तो लोगों को कितना आश्चर्य हुआ। और उस ग्लास स्काई वॉक को देखने और उस समय हमने सुझाव दिया कि इसको बिल्कुल ही इस पर ध्यान रखना पड़ेगा, इसको सुरक्षित करना पड़ेगा और फिर एक संख्या निर्धारित करनी पड़ेगी कि एक साथ कितने लोग अंदर जा सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में। और चूंकि यहाँ पर इस तरह का एक nature safari का निर्माण किया गया है, किया जा रहा है, तो फिर बड़ी संख्या में नई पीढ़ी के आएंगे, बच्चे बच्चियाँ आएंगे को देखने के लिए बहुत अच्छी जगह होगी। तो फिर उनके सुरक्षा का भी प्रबंध होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारे बच्चे खुशी में घूम रहे हैं, बच्चियां घूम रही हैं और कहीं से कोई इधर उधर करने के मूड में कोई रहे। तो इसके लिए सुरक्षा के लिए भी बहुत ज़रूरी था। तो उसका भी निर्माण हम उसी समय हमारे मन में ये बात आई और हमने कहा तो अब तो पूरा का पूरा उसके लिए सुरक्षा का इंतजाम दोनों साइड से, एक तो इसमें इंटर करेंगे इधर से और उस साइड भी, तो हर प्रकार से दोनों तरफ से इसका भी इसके बारे में भी बना दिया गया है, तो होगा ताकि सब लोग सुरक्षित रहें और दिन भर ये खुला रहेगा और दिन भर लोग आएंगे। और एक एक तरह का प्रबंध किया गया है कि जो भी इंटर करेंगे उनको एक टिकट लेना पड़ेगा, टिकट लेकर के वो घूमेंगे चारों तरफ और फिर लौट करके जाएंगे तो उनको उनका तस्वीर दिया जाएगा कि आप भाई घूमे हैं तो आपकी ये तस्वीर है। तो ये सब काम जो किया जाएगा यहाँ के बारे में। तो एक तो सबसे पहले जो बना, आपको सबको मालूम है ग्लास स्काई वॉक, और फिर उसके बगल में ही है सस्पेंशन ब्रिज। अब सस्पेंशन ब्रिज पर भी जा सकते हैं और स्काई वॉक पर तो एक एक सीमा है कि उसके अंदर तक जा करके उसको देख सकते हैं। और जो ग्लास स्काई वॉक बना तो इसका एकदम इस देश में पहला है। उस समय एक भ्रम हुआ कि दूसरा है, ऐसा नहीं है, ये पहला है। तो एक सब जगह इसको लेकर के चर्चा हुई है और लोगों को खुशी हुई। और उसी समय जब इस, आप सब लोगों ने इसको देख करके इसको प्रसारित किया, इसकी खबर छपी, तो कितनी संख्या में लोग अगले दिन से आकर के यूथ लोग और सब लोग घूमना चाहते थे। तो उनको समझाया गया कि अभी भाई पूरे तौर पर निर्मित हो जाएगा, सब इंतजाम हो जाएगा, तब आइएगा, अभी तो बीच में ही। तो अब <clears throat> हो गया है मई महीने में अब सब तरह से इंतजाम करके एक एक चीज़ का सुरक्षा का सब इंतजाम कर लिया गया। और उसके बगल में सस्पेंशन ब्रिज का भी हो गया है। और फिर जिप लाइन, आप सब जानते हैं कि एक छोर से दूसरे छोर तक और लौट आएंगे, जिसको कि दिख रहे हैं यहीं पर से दिख रहा है, यहीं पर से दिख रहा है, एक तरफ से जाएगा दूसरे तरफ से आएगा, वहाँ से जाएगा इधर आ जाएगा। तो इस तरह से सबका इंतजाम किया गया है। और फिर जो किया गया है जिप लाइन साइकिल जो इस कंसेप्ट इसके अंतर में भी है, जो बनाया गया है नेचर कैंप एरिया, तो इस इस एरिया में ही उसका भी इंतजाम किया गया। तो हर तरह से किया गया। और यहाँ पर देख रहे हैं खेलने के लिए हर तरह से नई पीढ़ी के लोगों के लिए इंतजाम किया गया कि पूरे तौर पर देखेंगे और जो लोग भी विजिटर होंगे उनको खाने की इच्छा होगी उसका भी सारा इंतजाम सब किया गया है। तो आप देख लीजिए कि अब कितना बढ़िया, और इसको लेकर के लोग चाहेंगे तो पैदल भी घूमेंगे। और दूसरा कुल मिलाकर के पूरा एरिया लगभग आठ किलोमीटर का हो जाता है, तो अगर कोई पैदल चलना चाहेगा तो पैदल भी चल सकेगा, नहीं तो उनके लिए साइकिल का भी प्रबंध किया जाएगा, वो साइकिल पर भी चारों तरफ घूम सकते हैं। तो बहुत अच्छे ढंग से बन गया है। तो मुझे तो भाई बहुत खुशी हो रही है कि अभी जो nature safari है, और अपने आप में उसी दिन हमारे मन में ये बात आई कि इसका नामकरण nature safari हो। अब और भी किन्हीं महापुरुष के नाम से नामकरण होगा वो एक अलग बात है, लेकिन मुख्यतः ये nature safari है। और इसको लोग जो देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा नेचर के बारे में लोगों को मालूम होगा, पर्यावरण के प्रति उनकी जागृति होगी नई पीढ़ी के लोगों को। और देखिए कि जहाँ कहीं भी कुछ खाली जगह, सब जगह वृक्षारोपण किया गया। और पहले जानते ही जब हम दो हज़ार नौ में आकर के सात दिन हम यहाँ रुके थे और एक एक चीज़ को, तो कई जगह पर ये सूखा हुआ था। इस तरफ तो खैर था, लेकिन एक तरफ सूखा हुआ था पर्वत में, तो सब जगह पेड़ और लगवाया गया। अभी देखिए किस तरह से वृक्षारोपण हुआ, हर एक चीज़ से सारा इंतजाम किया गया।
तो आपने साफ तौर पे सुना है, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का कहना है कि पिछले कई दिनों से nature safari का जो निर्माण है वो राजगीर में किया जा रहा था। ऐसे में लॉकडाउन बीच में आ गया था, जिसके वजह से जो काम है उसमें काफ़ी कमी हुई थी, देरी हुई थी, जिसके बाद आज हमने nature safari का उद्घाटन किया है। बहरहाल आप बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।